मेरा नाम नारायन है और इस वीडियो में एक बार मैं आप लोगों का फिर से बहुत बहुत सवागत करता हूं दोस्तों मैं OSPF के ही टॉपिक पे continue videos upload कर रहा हूं मैंने बहुत सारे videos upload कर रहे हैं साथ 8 video OSPF के different topic पे इस topic पे आगे जाने से फ़रले मैं अपने channel के बारे में कुछ information दिना चाहूंगा तो मेरा Facebook पे CCNA करके page बना हूँगा अगर आप उसको search करते हैं और उस पे जाते हैं तो सारे videos आपको मिल जाएंगे या तो पिर आप मेरा channel subscribe कह सकते हैं मेरा नाम भी आप मुझे सर्च का सकते हैं अगर आप ना रहें बगेल करके या पर सर्च करेंगे तो सबसे पहले मेरा ही channel है अगर आपे 222 वीडियो से सब्सक्राइब करेंगे तो आपे ज्यादा वीडियो मिलेंगे तो हम इस वीडियो में देखेंगे अब चलती है उसके कॉंफिट करते हैं बहुत सारा कमुनिकेशन होता तो उसमें कुछ इस टेट होती है राऊटर किससे स्टेट में आता है किस वक्त क्या काम करता है क्या करके तो एक एक करके हम उन सारी स्टेट को देखेंगे सबसे पहले क्या होता है एक डाउन स्टेट तो सहाथ हम हर एक डिवाइस के लिए जानते ही है क्या होता है यह इंडिकेट करती है इंडिकेट्स दाट नो हेलो है बीन हर्ड फ्रम दो नेवर रॉटर तो इस कंडिशन में क्या होता है रॉटर अगर डाउन की स्टेट में है तो इससे पता चलता है कि इधर से सबोज हम इस सी रॉटर की बात करें और यह डाउन की स्टेट में है डाउन की स्टेट में नहीं इसका कहने का मतलब यह है कि सपोज हम यहां पर बात कर रहा है इस router के पास में 여기까지 8 Whoo पुछ update नहीं मिला है इधर से सब्सक्राइब कुछ ब्लडा पहले बताय थे कि एक interval होता है दो interval एक होता है hello interval और यह देड इंट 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 हिक है तो इस अब यहां पर concept यह है कि इस router के पास में चारो router तीनो और इसकी इनफरमेशन रहेगी तो अगर उतनी देर में यहां से कोई router अपडेट नहीं करता है तो क्या है यह router अपने आपको एक dead interval में लेके जाता है अगर इसको 40 seconds में फिर से इस router का कोई अपडेट नहीं मिलता है तो इसको डाउन स्टेट कर लेता है अब यहां पर एक होता है इसका काम रहता है यह इंडिकेट करता है इसको इनिशेटिंग सिचेशन बोलता है यहां पर होता है की इंडिकेटर है इसको पता चल लिया तो इसको कुछ पता नहीं चल ला तो इसको क्या बोलता है इनिशेटिंग सिचेट बोलता है वैसे एक टूवे कम्मिनिकेशन करें यह पिर इसको टूवेस्टेट कर ला द couple लाएया है यह वाले से तो इधर से इसको अप्डेट पास यह तो इस जो यह तो इस इनफोर्मेशन जाएगी उस इनफोर्मेशन में इस राउटर की इनफो के बाद ही जाके यहां पर adjacency create होती है इनके बीच में तो वही चीज यहां पर लिखा है कि indicate that bi-directional communication has been established ठीक है तो जब communication हो जाता है information change हो जाती ही तो उसके बाद में finally decide करते है कि उनके बीच में क्या है two-way communication established हो गया है और दोनों के बीच में proper communication है अब यहां पर क्या है दोनों तरफ एक्चेंज हो गया तो वह तुमारा two-way communication हो गया अब इसी कंडिशन में क्या है अब सबोस सारे information यहां पर भी मालू में सारे information यहां पर भी मालू में सारे information चारो राउटर पर पता है तो जब सारी information available हो गई कौन सा router की क्या पराटी है, क्या IP address है, तो उस वक्त सारी information available होने के बाद ही ये decide करता है कि मेरा कौन सा router designated router रहेगा और कौन सा मेरा backup router रहेगा, तो इसी टाइम पर इसका selection होता है designated router का और backup designated router का. Next state इसकी रहती है exchange state, तो indicate that the router are preparing to share link update state information. तो जो हमारा exchange state या EX start रहेगा, तो ये भी एक state है, तो इस condition में क्या है, वो ready होता है कि अब मुझे information share करना है करके, master slab relationship are formed between router to determine who will begin the exchange, तो अभी यहाँ पर क्या है, ये decide करता है कि first कौन अपनी information share करेगा, फिर second कौन information share करेगा, third कौन information share करेगा उसको, master slab situation बोलता है, या पर हम क्या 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 है, situation रहती है, अब एक चेंज करने की situation होगी, या पर तो start था है, अब एक चेंज करने के state में आगे है, indicates that the router are exchanged, exchanging database description, descriptor, sorry, तो इसको क्या है, dbds बोलते हैं, database descriptor, यह क्या continuous status रगी, changing इधर सारा, इधर पर data जारा करके, अभी दूसरा चीज़ इसके बार में क्या है, database descriptor contain a description of the router's topology database, सारा का सारा इसके अंदर database रहेगा, topology database, जो table बनती है, router पर, router will examine, nevles, अभी यहां पर, जो भी dbd रहेगी, दूसरा router की, उसको examine करेगा, to determine if it is, has information to share, अभी उसमें कुछ information तो नहीं है, share करने के लिए, या इसकी information है कि नहीं, उसको verify करेगा, उसको check करेगा, ठीक है, तो अभी, एक, दो, तीन, चार, पांच state हो गई है, और कुछ state है, राउटर आर फाइनली एक्चेंजिंग लिंक स्टेट, एल, एस, ए, ठीक है, यह फाइनल, इसका जो है, स्टेटमेंट रहेगा, कि यह फाइनली, हमारा जो है, एल, ऐसे, एक्चेंज हो रहा है, राउटर के बीच में, containing information about all links connected to each other, उसमें सारी जो लिंक स्कनेक्टेड हैं, एक दूसरे के साथ में, उसकी information रहेगा, essentially, राउटर आर शेरिंग टेबल विछ एदर, में में जो उसमें रहेगा, गैर्ट जो अमरे नेटवर्क टेबल टेबल रहेगे, राउटर टेबल टेबल बेसिकली मैं इन तो पता चल जाएगा, उनका क्या काम है, ठीक है, तो यह शेर करती है, इस कंडिशन में लोडिंग स्टेट में, दूसरे के साथ में, अब वैसे वहाँ पे फुल का एक स्टेट रहता है, इसमें क्या रहेगा, इंडिकेट देट राउटर अर फुली सिंक्रोनाइज, मतलब सारे इंफरमिशन अप टुदेट है, सारे राउटर के बात में, तो अब है, तो अब है, तो अब है, यहाँ पे सिचुएशन यह हो गए कि सारे राउटर को सारी इंफरमिशन प्रॉपर तरीके से पता रहेगी, अब यहाँ पे एक चीज़ देखने लाएगा है, कि depending on the role of the nevus, अभी हमने जो हमारे पास nevus routers है, उनका क्या role है, ठीक है, तो उस condition के हिसाब से क्या है, यहाँ पे कुछ चीज़ें स्फिर से चेंज हो जाएगी, अभी suppose, यहाँ का जो मेरा router priority है, सबसे highest है, तो यह मेरा db बन जाएगा, अभी इधर क्या है, तो इसका अगर इससे कम रहेगा, तो यह क्या मेरा bdr बन जाएगा, तो इनकी जो information है, इधर पे वो shuttle करेंगे, अच्छा यह वाला router मेरा db है, और दूसरा वाला router है, वो मेरा bdr है, dbdr करके तो वो information synchronized होगी, I mean change होगी, उस रजाब से उनके role भी define होगी, अब यहाँ पर क्या हो रहा, suppose एक state रहेगी, ठीक है, तो full एक रहेगा हमारा पस, dr, जो मारा designated router है, इंडिकेट करेगा, indicating that the neighbor is a designated router, ठीक है, अगर प्राइटी उन्होंने देखके, चेक क्या है क्या है क्या ने, तो उसको पतर है गए कि यह वाला हमारा full dr router है, वैसा ही, एक full bdr, अभी full bdr मतलब हमारा backup, backup हमारा dr रहेगा, designated router, यह कौन सा है करके, उसके information रहेगी, यह ही लिखा होगा यहाँ पर, indicating that the neighbor is a backup designated router, और full dr other, तो इसमें गहाँ रहेगा, indicating that the neighbor is neither dr और bdr, तो जो बाकी के router को consider करेंगे कि वह नहीं, तो हमारा dr है, नहीं तो bdr है, तो इस तरीके से, यह full वाली situation में, state में, वहाँ पर calculation होगा, और information exchange होगी, अब यहाँ पर कुछ चीजें है, एक important, on the multi-access network के, अगर हम बात करें, ठीक है, ospf router will only form full adjacency with drs and vdrs, तो अगर हमारा पास multi-access network है, यही वाला मारा multi-access network करेंगा, तो इस condition में क्या है, यह full adjacency create करेंगी, dr और bdr के साथ में, अब यहाँ पर non-drs, और non-bdrs will still form adjacency, but still remain in bay 2, अभी क्या है, जो बाकी के routers में रहेंगे, वो अपने state में रहेंगे, 2-way communication में, 2-way communication में क्या है, communication होता रहेगा, information change होती रहेगी, क्योंकि यह, क्या क्याता है, non-dr router है हमारे, इनको ने designated router और backup designated router select नहीं किया है, बट उनका communication होता रहेगा, this is normal OSPF behavior, तो यह क्या है, हमारा OSPF का normal behavior होता है, तो दोस्तो, I hope की वीडियो अब लोग लिए informative होगा, अगर यह आपको लिए informative होता है, अगर कुछ information आपको मिलती है, कुछ सीखने को, तो प्लीज इस वीडियो को like कीजिए, comment कीजिए, share कीजिए, ताकि ज्यादा लगो तक पहुचे और मेरे चैनल को subscribe कीजिए, ज्यादा वीडियो के लिए, till then bye bye, next video में और कुछ network types के बारे में discuss करूँगा, तब तक इस वीडियो से सीखने की कोशिच कीजिए, और मेरे चैनल को subscribe कीजिए, जैसे मैंने पहले बताया है कि मेरा YouTube चैनल पर हम sign करते हैं, आपर sign in, तो 200 वीडियो से रहेंगे, 213 24 वीडियो से हैं, आप subscribe करते हैं, तो वहां से सीख सकते हैं वह सारी चीज़े, अगर आप चाहें तो subscribe कर सकते हैं, और यहां पर आप देखेंगे तो, वीडियो मैनेजर में जाता हूँ मैं, यहां पर मुझे लिस्ट में जानी पड़ीगी, तो आप यहां पर देखेंगे तो आपको, इतने सारे वीडियो मैंने अपलोड करें हैं यहां पर, अगर आप subscribe करते हैं तो आपको मिल जाएंगे, सारी चीज़ें, यहां पर एक एक करके कुछ वीडियो से हैं, जहां पर question and answer भी है, इसीन एक्जाम के लिए जाते हैं, 10 वी वीडियो और अलग अलग topic पर हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सीखिये, till then bye bye